नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चनल नई सुभा में हार्दिक स्वागत है आज हम आपको बताएंगे पीपल के पत्ते का इस्तेमाल जो 99% तक लोकेज को दूर कर देता है जिससे हार्ट अटैग की समस्या नहीं होती है जो विक्ति बरदाश नहीं कर पाता है तो उसके लिए आप पीपल का पत्ता इस्तेमाल कर सकते हैं आपको इसका पत्ता किस परकार इस्तेमाल करنا है हम आपको बताएंगे यह पत्ता 99% blockage को तूर कर देता है जिससे heart attack की समभावना नहीं होती है जिस व्यक्ति को heart attack अभी पढ़ा हो उसे भी यह पत्ता का इस्तेमाल करना चाहिए ऐसा करने से भविशे में heart attack की समस्या नहीं होती है आपको यह किस प्रकार बनाना है सबसे पहली बात इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और इसके लिए आपको कोई भी ज़्यादा महंगी दवाई खाने की जूरत नहीं होती है यह बिल्कुल प्राकरतिक तरीके होते हैं जो आपके स्वास्त को एकदम अच्छा बना देते हैं इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही शानदार नुस्केल आते रहते हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना ना भूलें जिससे आपको सभी जानकारियां मिलती रहें आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकें तो आएए जानते हैं इस पत्ते से आपको क्या बनाना है किस प्रकार आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं आपको सबसे पहले पीपल के 15 पत्ते लेने हैं ध्यान रखना है वही पत्ते ले पत्ते को अच्छी तरह साफ कर लेना है और इन पत्तों को आप अब एक किलास पानी में धीमी आज पर पकाना है और इसके बाद जब पानी एक तिहाई रह जाएगा तो आप इस पानी को उतार कर ठंडा करके साफ कपड़े से चान ले और इसे ठंडा होने के लिए रख दें इससे आपकी दवा तयार हो जाएगी, अब आपको यह पानी यह काड़ा तीन भागों में बाट देना है, तीन भागों में बाट कर इसका सेवन इसको पीना है हर तीन घंटे बाद और यह आप सुभे से शुरू कर सकते हैं, यानि कि आठ बजे पीना है पहले आपको, उसके बाद आप 11 बजे पी सकते हैं, और उसके बाद आप 2 बजे पी सकते हैं, इसको पीने से दिल का दोरा पढ़ने की संभावना बिल्कुल भी नहीं होती है, अगर आपको या आपके घर में किसी को या आपके रिष्टेतार को हार्ट अटेक की समस्या है, तो आप उसे जरूर बताएं, आप उसके साथ यह वीडियो जरूर शेयर करें, इस नुसके को हिर्दय रोगी को बिल्कुल अपनाना चाहिए और जरूर ही करना चाहिए, पीपल के पत्ते में दिल को बल और शांती देने की अदबुद शमता होती है, जो 99% ब्लोकेज को दूर कर देती है, बस इस पीपल के पत्ते के काड़े को दिन में 3 बार लेना है, 3-3 गंटे बाद, एक सुबह 8 बजे, एक सुबह 11 बजे और फिर 2 बजे, आपको ध्यान रखना है, जब भी आप इसको पिएंगे तो आपका पेट बिल्कुल खाली होना चाहिए, यानि कि ज़्यादा खाना नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भारी खाना नहीं खाए हैं, हलका फुलका भोजन आप कर सकते हैं, और यह आपको लगातार 15 दिन तक पीना है, रोज ऐसे ही करके आपको अपनी दवाई बनानी है, इसको करने से आपका हिरदे बिल्कुल स्वस्थ हो जाता है, और बिल्कुल बढूर अपना इसको आशा करता हूं आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना पूले हैं सब्सक्राइब बटन के पार बेल बटन दबना ना पूले हैं जिससे आपको हमारी साथ भी शेयर करना ना पूलें जिससे आपके सभी मितर भी जानकारी प्राप करके अपने जीवन में फायदा उठा सकें